हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से हिकाल की, जिसका वीकली चार्ट हमने लगा रखा है। वीडियोज पहले भी बनाए थे और आपको बताया था कहां पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और कहां पर ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो एग्जैक्टली अपने सपोर्ट लेवल के आसपास है या उसको ब्रेक कर चुका है और कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और क्या लेवल्स बनते हैं, क्या स्ट्रेंथ है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो पहले देखिए 200 के आसपास ये स्टॉक जो है काम किया करता था, एक अच्छा खासा इसका रेजिस्टेंस जोन था, आप देख सकते हैं एक 200 के आसपास, और मल्टी ईयर्स इसने इन्हीं लेवल्स के आसपास जो है काम किया था। और यहाँ से स्टॉक जो है एक अच्छा जब ब्रेकआउट मिला उसके बाद से इसके अंदर स्ट्रेंथ बनती हुई नजर आई और स्टॉक ने काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी दिखाया। और सबसे बड़ी बात है यहाँ पर 60 की आरएसआई भी क्रॉस की इसके साथ में। अभी स्टॉक की आरएसआई 37 है, मतलब कि 60 से काफ़ी कम है, यानी स्ट्रेंथ अब ये स्टॉक जो है लूज करता हुआ नजर आ रहा है। तो 60 की आरएसआई थी और यहाँ पर स्टॉक बिल्कुल अपने ब्रेकआउट पॉइंट पे था और वहाँ से स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ बनती है और ये मल्टी बैगर स्टॉक बन जाता है। दो सौ रुपये का ब्रेकआउट जब इसने दिया तो स्टॉक वहाँ से सेवन फोर्टी टू के लेवल तक पहुँचता हुआ देखिए नजर आया। अब जैसे मैंने आपको बताया एक रेजिस्टेंस लेवल ये फेस कर रहा है, तो रेजिस्टेंस लेवल को पहले डिस्कस करते हैं। देखिए इस लाइन को ये स्टॉक जो है ब्रेक नहीं कर पा रहा है। अगर इसको ब्रेक करता तो स्टॉक यहाँ से ऊपर जा सकता था, फिर से स्टॉक इसके आसपास आया, यहाँ ब्रेक करता तो फिर ऊपर जा सकता था। अगेन स्टॉक जो है इसके आसपास ही आया बट इसको ब्रेक नहीं कर पाया। अगर ब्रेक करता फिर यहाँ से ऊपर जा सकता था, बट किसी भी लेवल के ऊपर ये स्टॉक इस लाइन को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। वीकली चार्ट पे आप देख रहे हैं काफ़ी बार इसके आसपास आया, एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस यहाँ पर ये फेस कर रहा है। नीचे के लेवल की बात करें तो पहला जो सपोर्ट लेवल बनता है इस लाइन के आसपास है, सेकंड सपोर्ट लाइन ये है और थर्ड बनती है ये वाली लाइन जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है थर्ड वाली। अभी जो रिसेंट इसकी डेवलपमेंट है आप देखिए आज जो है इसने पहला सपोर्ट लाइन इसने यहाँ पर ब्रेक कर दिया है। स्टॉक देखिए नीचे से ऊपर गया बट यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया। अगेन स्टॉक जो है इसी लेवल के आसपास आया, तीन चार हफ्ते पाँच हफ्ते इसने इन्हीं लेवल्स के आसपास निकाले हैं बट इसको ब्रेक नहीं किया था। बट आज का जो सेशन है उसने यहाँ पर इसके नीचे की क्लोजिंग दी है, तो एक अलर्ट रहने वाली चीज़ है। हो सकता है कि बाकी के कैंडल्स ऊपर बने और स्टॉक यहाँ पर जो है क्लोजिंग ऊपर देता हुआ नजर आए वीकली चार्ट के ऊपर, बट अभी जो है एक अलर्ट रहने वाली बात है। अगर इसके नीचे क्लोजिंग आ जाती है तो स्टॉक डेफिनेटली जो है 310 के और 315 के लेवल्स दिखाता हुआ नजर आ सकता है आने वाले दिनों में, और स्टॉक काफ़ी वीक भी होगा यहाँ से, क्योंकि जितने ये लेवल्स ये ब्रेक हो रहे हैं वो आने वाले टाइम में इसके लिए एक रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाले हैं। जैसे पहला लेवल इसने यहाँ पर ब्रेक किया तो यहाँ पर देखिए इस टाइप से, और यहाँ पर ये वाला लेवल ब्रेक हुआ, तो काफ़ी इसने अपने जितने भी सपोर्ट जोन थे उसको ब्रेक किया और एक एक लेवल के अंदर ये कंसोलिडेट करता। देखिए यहाँ पर एक हाई लगा इस लेवल के ऊपर, उसके बाद जो हाई लगा आप देखिए यहाँ तक एक हाई बनाया इसने, और उसके बाद के हाई देखिए यहाँ पर ट्रांसफ़र होते हुए नजर आए। इसके बाद के जो हाई है यहाँ तक लगते हुए नजर आएंगे। तो स्टॉक जो है हाई नीचे होते चले जा रहे हैं और एक कंसोलिडेट कर रहा है, उसके बाद इसको ब्रेक डाउन कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर इसने कंसोलिडेट किया इन लेवल्स के ऊपर, यहाँ पर इसने इसको ब्रेक डाउन कर दिया। फिर से स्टॉक जो है इन दो लाइन्स के बीच में कंसोलिडेट होता है, फिर यहाँ पर ब्रेक डाउन देता है।
अब स्टॉक इन दो लेवल्स के बीच में फिर से कंसोलिडेट हो रहा है, हो सकता है यहाँ पर फिर से ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आए, तो अलर्ट रहने की जरूरत है। यहाँ पर देखिए डेली चार्ट पे अब आर एस आई जो है 37 की है, यानी यहाँ पर भी स्ट्रेंथ अभी उतनी नहीं है कि स्टॉक ज़्यादा ऊपर जाता हुआ नजर आए। तो पहला लेवल आपको जो देखने की जरूरत है वो है तीन सौ पचास रुपये के आसपास का। 350 के आसपास के ऊपर की क्लोजिंग अगर स्टॉक देता है, 350 भी अगर एग्जैक्ट हम इसे देखें तो यहाँ पर देखेंगे थ्री फिफ्टी, थ्री सिक्सटी के आसपास की क्लोजिंग है, क्योंकि आज तो नीचे आ ही चुका है। तो 360 के आसपास की क्लोजिंग अगर ये स्टॉक देता है, इसके ऊपर बना रहता है, तब तो ये लाइन को ये रिस्पेक्ट कर रहा है और एक पॉजिटिव सेंटीमेंट फिर से हो सकता है। बट इसके अंदर कोई भी अप मूव तभी आएगा जब इस लाइन को ब्रेक करके स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। अदरवाइज आपको इसके अंदर कोई भी पोजीशन नहीं लेनी है, कोई बड़ा पैसा नहीं लगाना है कि स्टॉक काफ़ी चीप हो गया है, काफ़ी ऊपर से नीचे आ चुका है, हाफ हो चुका है, तो इस टाइप का कुछ भी सेंटीमेंट में आपको नहीं आना है, क्योंकि स्टॉक जो चीप हो रहा है ये और भी ज़्यादा चीप हो सकता है और आपको सिर्फ पैसा लगाना है इस लाइन के ब्रेकआउट के बाद, तब आपको इसका अच्छा मोमेंटम प्ले कर सकते हैं और स्टॉक जो है ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। और आपको इसके ऊपर स्टॉप लॉस बिल्कुल लगा के रखना है, क्योंकि आज डेली टाइम फ्रेम पे भी इसके नीचे की क्लोजिंग है जो कि सेंटीमेंट को वीक कर रही है। तो 360 के ऊपर की क्लोजिंग जो है ठीक ठाक है, एक सेंटीमेंट को पॉजिटिव रखेगी, बट पैसा आपको सिर्फ इस लाइन के ब्रेक करने के ऊपर ही लगाना है, अदरवाइज आपको इसके अंदर पैसा नहीं लगाना, स्टॉक चाहे कितना भी चीप हो जाए। और नीचे के लेवल पे इस पे स्टॉप लॉस लगा के रखिए अगर आप इसमें ट्रेडिंग कर रहे हैं। इन्वेस्टमेंट का नजरिया नहीं बनता है क्योंकि स्टॉक एक डाउन ट्रेंड के अंदर है, तो इन्वेस्टमेंट का अभी कोई भी नजरिया इसके अंदर नहीं बनता है और स्टॉक यहाँ से भी 310 के लेवल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। थैंक यू, धन्यवाद।